दोस्तों यदि आप भी मेरे मोबाइल की तरह देखिए edge light लगाना चाहते हैं, स्क्रीन के ऊपर में एज लाइटिंग लगाना चाहते हैं, तो फ्रेंड वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। दोस्तों आज की वीडियो में शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल में इस तरह से edge light लगा सकते हैं, जैसे ये ब्राइटनेस चमक रहा है इस तरह से। सो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में चले जाना है। इस तरह से प्ले स्टोर में आ जाना। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर एज लाइटिंग करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा, तो कोई सा भी एक एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। चलिए फ्रेंड्स मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया हूँ। तो यहाँ पर देखिए राउंड लाइट करके एक एप्लीकेशन है, इसको ओपन करना है। इस तरह से ओपन करने के बाद एक एडवर्टाइजमेंट आएगा, उसके बाद यहाँ पर चले जाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर अलग अलग टेम्पलेट दिया हुआ है, थीम। यदि आप लाइनिंग में करेंगे तो इस तरह से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए डॉटेड का है और अलग अलग आपको डिफ़ॉल्ट मिल जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर निक वाला को सेलेक्ट किया हूँ, कोई सा भी आप एक सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं डॉटेड वाला को सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरह से। उसके बाद इसको नेम दे देना है कोई सा भी। चलिए मैं निक वन दे देता हूँ इस तरह से। उसके बाद इसको आप एडिट कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर बॉर्डर कलर है तो बॉर्डर कलर को आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर रन स्टाइल है तो आप स्वीप में कर सकते हैं, लाइनर में कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आप बॉटम का और टॉप का कलर को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए बॉर्डर टाइप में लाइनिंग करना चाहें तो लाइनिंग कर सकते हैं, डॉटेड यहाँ पर अलग अलग आपको मिल जाएगा। जिस हिसाब से आप करना चाहेंगे, फ्लावर डालना चाहेंगे तो फ्लावर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इमोजीज का भी ऑप्शन है, इमोजी भी डालना चाहेंगे तो इमोजी भी आप डाल सकते हैं इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स बहुत सारा है इसमें। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपल सा डिफ़ॉल्ट में जाता हूँ और यहाँ पर लाइनिंग को ही सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर बैकग्राउंड में यदि आप वॉलपेपर रखना चाहेंगे तो वॉलपेपर रख सकते हैं और कलर रखना चाहेंगे तो अपने हिसाब से आप कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए इस तरह से कलर भी आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर एनिमेशन स्पीड, तो यहाँ पर जो लाइटिंग राउंड राउंड हो रहा है उसका आप स्पीड को बढ़ा सकते हैं इस तरह से। देखिए इधर करेंगे तो जल्दी जल्दी होगा, इधर करेंगे तो स्लो होगा। तो चलिए मैं थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। उसके बाद बॉर्डर साइज है तो बॉर्डर साइज को आप थिन और डार्क कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा थिन कर देता हूँ। उसके बाद रेडियस टाइप है, रेडियस टाइप भी आप बढ़ा सकते हैं अपने मोबाइल के हिसाब से। उसके बाद रेडियस बॉटम है तो टॉप बॉटम अलग अलग दिया हुआ है, तो इसको आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर डिफ़ॉल्ट है, नोज है, होल है, आपके मोबाइल में किस हिसाब से है। तो देखिए मेरा मोबाइल इस टाइप का है तो मैं इस टाइप का करूँगा। उसके बाद इसको अपने हिसाब से थोड़ा सा इसको एडिट कर लेना है इस तरह से।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन में कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो निक 1 में है, यदि मैं इसको चेंज करना चाहूँगा तो इसमें सेलेक्ट कर दूंगा। तो देखिए कुछ इस तरह से ये दिखने लगेगा। तो आप भी अपने मोबाइल में इस तरह से लगा सकते हैं और अच्छा तरह से दिखने लगेगा। यदि आप इसको चेंज करना चाहेंगे तो यहाँ पर सिंपल से जाना है और इसमें करेंगे तो इस तरह से ये हो जाएगा। कोई भी देखेंगे तो बहुत ही अच्छा दिखने में लगेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो कैसा लगा? I hope आज के वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।